हेलो दोस्तों आज जब हम डबल बेस बजा के चेक कर रहे थे तब पता चले कि एक जो 18 इंच का स्पिकर तो बज नहीं रहा था तो हमने देखा तो पता चले कि उसका लीट काफी तरफ भूरी तरह से जल चुका है अब देख सकते हैं किस प्रकार जल चुका है काफी खतरनाक पुरा जल के काला हो चुका है और इसको रिपैर करेंगे देख सकते हैं इतना जल गया कि तूट भी जा रहा है इसको रिपैर करने के लिए सबसे पहले तो सोडर आरन को हीट करके जो बचावा पार्ट है उसको अच्छे से निकाल लेंगे देख सकते हैं किस प्रकार निका अच्छे से इसका जो स्पिकर का कॉईल का जो लीड होता है उसको निकार लेंगे अच्छे तरीके से कि टूट ना जाए इसके बाद पिर देख सकते हैं कापी जाता ट्राइट है इसके जान से अब हम इसे अच्छे तरीके से जो कि एलेक्टिकल जो चिम्टी होती है उसके तरूँ इसको पिकला कर अच्छे से निकार लेंगे स्लोली स्लोली इतना ट्राइट जो है कि निकल नहीं रहा है फिर भी इसको किसी निकल अब यह निकल गया देख सकते हैं किसे परकार लेट को लगा चुका है अब इसको लीट के तरूँ कनेक्ट कर रहे हैं तरूँ अच्छे तरीक से स्लोल्डिंग कर देंगे कि यह हीट होकर टूटे ना जलती और देख सकते हैं दोस्तों जो स्पिकर लीट के सेकंड साइट होता है इसको इस परकार से अच्छे से starting के माधियम से इसको अच्छे से चारो तरप sorting गा चीज heated अब लगा लेना चाहिए और इसके बाद अच्छे तरीके से देख सकते हैं इस प्रकार आपने कसि कर सकते हैं अगर-आपका क्षे कर का इस परकार से कापी अच्छे तरीके से धीरे धीरे Swalding Iron को अच्छे से बठा करके Hit करकर Connect कर सकते हैं अपना Lead Wire को देख सकते हैं इस परकार से Connect हो जाएगा अच्छे तरीके से और यह देखें Connect छोड़ दिया अच्छे तरीके से लग रहा है यह चिपका नहीं है अब यह चिपक देख अच्छे तरीके से देख सकते हैं यह देखे है यह देखे हैं यह देखे हैं चिपक यह हो गया देखे यह और अब देख चलिए इसका टेस्टिंग करते हैं हम रूप पहले तीसे स्पिकर का मुरूप फिट करेंगा क्याबनेट पर इसके बाद इसको बजाएंगा चलिए तो आईए देख सकते हैं इस परकार से आप फिट कर सकते हैं आप स्पिकर पर टाइट हो गया दोस्तों आप चलते हैं इसके और और आप करते हैं यहां बेसे आपर ईक्ताइब कर से ने करुकि कर दो कर सकता है R.I.S. R.I.S. R.I.S.